कि यूजम फुर्ट रुक्ति में आज एक खास चीज बनने वाली है जो कि आपके सेहत के लिए भी अच्छी है और इसे स्पेशल होली में बनाया जाता है थंडाई तो दोस्तों यहां पर मैंने कुछ ड्राइफूर्स लिए है बदाम और कैशुनट और इसके साथ मैं इसमें दालेंगे और यह है सौफ इन सारी चीजों का अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा पानी डाल कर हम इसे करीब चांद से पांच घंटों के लिए सोख करेंगे पानी में अब देख सकते कि थोड़ी से फूल चुके है अच्छे से और इसमें हमने सोफ भी मिलाई थी तो इसका जो पानी है वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे और इसे अच्छे से हमें पीस लेना है यह पीसने के बाद कुछ इस तरह से दिखता है तो यह हमारे ड्राइफूर्स और सोफ पीस कर हो चुके हैं लेकिन इसमें अभी हमें और फ्लेवर देना है तो इसके लिए में यह काली मिर्च पुड़ी सी काली मिर्च और इसके साथ मैं डालूंगे इसमें इलाइची आप ले सकते हैं ज्यादा मीठा है तो आप ज्यादा मीठा ले सकते हैं और एक बहुत जरुरी चीज केशर बिल्कुल जरा सा केशर सुगन के लिए कलर के लिए और सेहत के लिए भी काफी अच्छा केशर होता है तो इसमें थोड़ा पानी और दूट दालकर आप इसे कि दोस्तों अब थंडाई केसे बनाते यह मैं आपको बता दी हूं यहां पर एक ग्लास में दो बड़े चमच मैंने थंडाई ली है इसे हम ब्लेंड करने वाले हैं दूद के साथ यह तो आपके बस मिक्सर है तो आप मिक्सर में कर सकते हैं यह काफी अच्छा थंडा और हम इसे हैंड ब्लेंडर से मिक्स करेंगे है यह यह थंडाई डेडी है और आसान तरीके से आप एक कोई ग्लास में आइस क्यूब डाले और इसमें अपका थंडाई का मिक्स्चर इसमें शामिल कर ले एक बड़ा सा चमच थंडाई इस तरह से आप बना सकते काफी आसान तरीका है यह और इसके साथ इसमें जाएगा थंडा दूद्ध इसे जरा सा हम निक्स कर ले ताकि अच्छे सरसे मिक्स हो जाए और इसमें जाएगा थोड़े से ड्राइफूट्स ग्रश्ट ड्राइफूट्स और थोड़ा सा केशर तो दोस्तों होली के लिए स्पेशल थंडाई रेड़ी है इंजॉई कीजिए और मेरा अगली वीडियो का इंतजार कीजिए तो बने रहें यह फ्यूजम फूट्स रुपती के साथ अच्छा खाए और अपनी सेहत बनाए शुक्रिया शुक्रिया अ-दिल यह खाए वीडिया खाए ख्युक्रिया शुक्रिया धच्रिया शुकती के सा इंत्र थी तो दो चनिंडे पैस रुझजम और आर ले और उनसे थांड़ी है